तो दोस्तों सभी दोस्तों का वेलकम करते हैं तो दोस्तों आज संडे का दिन है तो सोचे क्यों ना आपसे बात की जाए और आपको नरसरी घुमाया जाए तो जैसे कि सर्दियों का समय चालू हो गया है जिसे हम विंटर सीजन कहते हैं तो जो कि start हो गया तो नरसरी ओ पर फ्लावरिंग के प्लांट आने सुरू हो गया है तो बहुत से दोस्त को पता नहीं लग पाता है कि इस समय नरसरी पर कौन से प्लांट आ रहे हैं दोस्तो हमारे चैनल पे आपको नरसरी पे related सारी वीडियो मिलेंगी तो आप देख सकते हमने पिछली वीडियो भी नरसरी पे बनाई थी जहां पे hanging port और हमने गमलो के size आपको बताये थे तो जो आज की वीडियो है वो है नरसरी पे कौन कौन से flowering plant आ चुके हैं तो उनके आपको रेट पता लग जाएंगे तो आप वीडियो लाश्ट तक देखिए तो मैं नर्सरी में कब से कम दो घंटे बिताऊंगा तो उस नर्सरी का एड्रेस भी मैं डिस्किप्शन में दे दूँगा तो आप वहां से उस नर्सरी पर जा सकते हैं तो मैं दो घंटे नर्सरी पर बिताऊंगा जितने फ्लाबरिंग प्लांट मुझे दिखेंगे तो आपको मैं दिखाऊंगा उनके प्राइज भी बताऊंगा तो दोस्तों आप अपने छट पर लगा सकते देखिए मैं भी अपने छट पर खूब जो है कि खूब सूरत बागवानी जरूर बनाए और अगर आपको दिक्कत आती किसी प्लांट के बारे में तो आप हमारे चैनल को देख देखके अपनी बागवानी में काम कर सकते जिससे आपको बहुत अच्छा ही रिजल्ट मिलेगा तो ज्यादा टाइम आपका ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो उससे पहले अगर आप अपारे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड इदर देख सकते हैं ये गुल्दाबरी है डवल कलर में है देखे बीच में यल्लो है साइड साइड में रैड है तो ये प्लांट यहां पे 50 रुपीज इसका प्राइज रखा है जो की 6 इंच के गमले में लगा हुआ है और यल्लो कलर भी है कई कलरों में लग हुआ 6 इंच के गमला है तो आप इसे बाई कर सकते हैं काफी अच्छा रेट इनोंने रख रखा है और ये कहरे आगे इसका प्राइज बढ़ भी सकता है तो आप बाई करना चाहें तो कर सकते हैं तो इधर देखिए दोस्तो ये सालविया है तो ये प्लांट इनोंने 30 रु इसके प्राइज कम कर देंगे तो आप देख सकते हैं अफिशी एह खुब नगा उंको है और ये सब जो है के फूल सन प्लांट तो आप इन प्लांटों को जरूर बाय कीजिए तो दो देख सकते हैं कि अपने नेश प्लांट के तरफ तो इधर देखिए दोस्तों यह है गजेनिया जो की विंटर सीजन का बहुत खुबसूरत प्लांट है इसकी कोई ज्यादा केर नहीं करनी पड़ती है इसे 6-7 इंच के गंबले में लगाए तो बहुत अच्छे से चलता है तीस रुपे प्राइज है इसकी तो इधर देखिए यह देखिए दोस्तों यह जाफरी है एक गेंदे की विराइटी है तो यह ज सकते हैं तो इधर देखिए यह है देंथस तो कई कल्प में देंथस मिल जाएगा आप देख सकते हैं काफी खुबसूरत प्लांट है और यह प्लांट को कम से कम एक से डेड़ महीना हो गया है तो यह प्लांट आपको 30 रुपे प्लांट मिल जाएगा प्लांट आप घर ले बस आप इन्हें फुल सन में रखें तो आप देख सकते 30 रुपए प्राइज है तो दोस्तों इधर देखिए इधर अगर आप सीडलिंग करना चाहते हैं सब्जियां लगाना चाहते हैं जैसे कि मैंने कहा मैं अपने चट पे किचन गार्णिंग करता हूं तो आप यहां से 40-400 देख सकते हैं यह 10 रुपए सीड है कि आप यहां आ सकते हैं यह 10 रुपए सीड तो मैं है आ से देखिए इधर दोस्तों इधर आप देख सकते हैं तो इन्हों ने कुछ बॉनसाइप पीपल के बना रखे हैं तो मैंने इनसे पूचा कि ये मतलब सेल के लिए रख रखे तो वोले नहीं कि आपनी नर्ट सरी को खुबसूरत बनाए के लिए देखा रखे हैं तो ये काफी अच्छे प्लांट है ये बॉंसाई तो फ्रेंड ये देखिए खुबसूरत सा प्लांट है तो इसके कई कलर आपको मिल जाएंगे जिसकी 30 रुपे प्राइज उन्होंने रग रखी है छोटे से पॉली बेग में लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं तो आप इने भी प्लांट है यह मतलब फूल सन में रखना इसको तो दोस्तों मैंने यहां से कुछ प्लांट किये हैं और कुछ सीड भी लिए हैं तो नेस्ट वीडियो मेरी इसी पर आने वाली है नेस्ट संडे को तो दोस्तों उससे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए तो तो उसमें भी मैं आपको बताऊंगा क्या क्या मैंने रेट के खरीदे हैं जो प्लांट दोस्टो ये देख सकते काफी खुब्सूरत प्लांट लग रहा है तो दोस्टो मैंने जो है के यहां से जो तो मुझे समान खरीदना था मैंने खरीद लिया अब आपको मिलता हूं मैं नेश्ट वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखे और अपनी गार्निंग को इंजोई करते रहिए और वीडियो दोस्तों के साथ सेर जरूर करें